एक मर्मस्पर्शी कहानी। मिस्टर शुक्ला की पत्नी का देहांत हो चुका था और उस समय उनके बेटे की उम्र 20 वर्ष थी। उन्होंने सोचा कि अकेलेपन से तो अच्छा है कि बेटे की शादी कर दी जाए। दो साल तक वो अच्छी लड़की की तलाश करते रहे और जैसे ही अच्छा रिश्ता उनको मिला, उन्होंने बेटे की शादी कर दी। बहू घर में आ गई। करीब एक साल बीता। शुक्ला जी अपनी पत्नी के देहांत के कारण अकेलापन महसूस करते थे और किसी कार्य में भी उनका ज़्यादा मन नहीं लगता था, इसलिए वे घर से कहीं जाते नहीं थे, घर में ही रहते थे। टीवी देखना, गाने सुनना, कुछ दोस्तों के साथ कभी कभार घूमने के लिए निकल जाते थे, बाकी उनका सारा समय घर पर ही व्यतीत होता था। इसी बीच उनके लड़के ने उनसे कहा कि पिताजी, आप घर में ही रहते हो, आपके कारण आपकी बहू साड़ी में उसको रहना पड़ता है और सब मान सम्मान मर्यादा के हिसाब से उसको चलना पड़ता है, जबकि आज युग बदल गया है। आज के युग में लड़कियाँ अपने स्टाइल के कपड़े पहनना चाहती हैं, स्वच्छंदता से घूमना फिरना चाहती हैं और आपका यहाँ पे रहना उसकी स्वतंत्रता में बाधक है। आप ऐसा कीजिए, आप नीचे गैराज है, उसमें रहिए। मन में कुछ सोचते रहे शुक्ला जी, कुछ बोल नहीं सके। बेटे ने उनका सारा सामान गैराज में रख दिया और गैराज में शुक्ला जी को रहते हुए एक महीना व्यतीत हुआ। उस एक महीने में बच्चे के जन्म से लेकर और अब तक की सारी कहानियाँ उनके आगे पीछे घूमने लगीं। लालन पालन, वो स्कूल ले जाना, स्कूल से लाना, खिलाना, रूठना, मनाना, हंसना, खेलना, कूदना और न जाने क्या क्या। ये यादें उनको कचोटती रहीं। पत्नी के न रहने पर अकेलापन तो उनको था ही था और बेटे और बहू के इस व्यवहार से तो वो बिल्कुल टूट ही गए थे। शुक्ला जी कुछ सोचते रहे। अचानक से उनके दिमाग में एक ख्याल आया। वे गए और फॉरेन ट्रिप का टिकट ले आए। फॉरेन ट्रिप का टिकट बेटे के हाथ पे थमाते हुए बोले कि बेटा, तुम लोगों की शादी के एक साल हो गया है, तुम लोग कहीं घूमने फिरने नहीं गए हो, तो मैंने ये सोचा कि तुम लोग कहीं घूम फिर आओ, ये हवाई जहाज़ की टिकट है और ये तुम्हारे वहाँ रहने खाने के लिए पैसे। जाओ बेटा, घूम आओ जा कर के, ज़िंदगी का एंजॉय करो।
बेटे ने बहू को बताया कि पिताजी ने ये टिकट और ये दिए। बहू बोली, कोई बात नहीं, टिकट दिया है, पैसे दिए हैं तो चलो कहीं घूम ही आते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा उनसे लाड़ प्यार दिखाने की ज़रूरत नहीं। ये नहीं कि बहुत ज़्यादा उनके बीच में घुसो आप। बेटा और बहू दस दिन के लिए ट्रिप पे निकल गए। इधर शुक्ला जी ने अपने मकान को तीन करोड़ रुपए में बेच दिया और खुद अपने मित्र के यहाँ किराए का एक कमरा लेकर रहने लगे। बेटे का जो भी सामान था वो उन्होंने एक फ्लैट किराए पर लिया और उसमें रखवा दिया। मकान के बाहर जो गार्ड बैठा था उससे शुक्ला जी ने कहा कि जब मेरा बेटा लौट कर आए तो उसको ये नंबर दे देना ताकि वो मुझसे बात कर ले। शुक्ला जी का बेटा दस दिन के बाद लौट कर आया। मकान पर ताला देखकर, बाहर गार्ड को बैठे देखकर उसने पूछा कि ताला क्यों लगा है और आप यहाँ कैसे? तो गार्ड ने कहा कि आपके पिताजी ने आपके आने पर कहा है कि इस नंबर पर बात कर लें, मैं आपकी बात करा देता हूँ। शुक्ला जी का बेटा नाराज़ होते हुए बोला कि तू क्या मेरी बात कराएगा, मैं खुद बात कर लेता हूँ। और उसने जेब से मोबाइल फ़ोन निकाला और शुक्ला जी को फ़ोन मिलाना शुरू किया। शुक्ला जी का वो नंबर नहीं मिला क्योंकि शुक्ला जी ने उस नंबर को बंद कर रखा था। तब गार्ड ने कहा कि वो मुझसे कह के गए हैं कि पुराना नंबर मैं ख़त्म कर रहा हूँ और ये मेरा नया नंबर है, इस नंबर पर फ़ोन मिलाइए, तब आपकी शुक्ला जी से बात होगी। बेटे ने शुक्ला जी को फ़ोन मिलाया। शुक्ला जी ने कहा कि ठीक है, तुम वहीं रुको, मैं अभी आता हूँ। ठीक दस मिनट बाद शुक्ला जी वहाँ पर पहुँचे और फ्लैट की चाबी थमाते हुए बोले, बेटा ये तुम्हारे फ्लैट की चाबी है जो मैंने किराए पर लिया है। एक वर्ष का किराया मैंने अपनी तरफ से अदा कर दिया है, आगे तुम जानो। इतना कहकर शुक्ला जी वहां से वापस मुड़े और चले गए। ये कहानी आपको आज के परिवेश में बहुत कुछ कहती है। ज़्यादा मैं नहीं कहना चाहता, मगर इस तरीके के डिसीजन समाज में लोग लेने।